चप विश्चो वर्स्पूरों विश्चो की सबसे उत्क्रष्टों प्राचींतं जेन परम्परा के अंतिन तिर्थिंकर भगवान महावीज स्वामी का निर्माड बाबापूर से कार्तिक ट्रिश्ण मावश्यात आमधिवाली को हो गया यहां का कणखडपावण हो गया कहते हैं जब भगवान का निर्माड हो तब यहां पर सरोवर نہیں था बलकि इस भूमी की पावन माटी को अपने माथे पर लगाने के लिए लोग यहां से माटी निकाल निकाल अपने साथ ले गए और इतनी माटी निकली की सरोवर बन गया आज भी इस पवित्र वरोडाओं को यहां पर महसूस किया जा सकता है बिस्ट की सबसे सुंदरता हूँ आरकेटेक्ट में यही एक चल मंदिर प्राक्रितिक सुंदर असी मानन और गहरे ध्यान को बलक्त कराने वाला है इस पवित्र पावन सित गुमी में आचार वरोड़ वन जुद सागर जी मात एक विसाल संग के साथ आगमन हुआ अच्छिस फरवरी दोजार की सुंदर यहां पर आकार आचार वरोड़ वन पूरे संग के दिरा दर्संद भक्तियां पत्यान करसे क्यात हुए देवा सुरेंद नरिना के समझ तेप्या आपा प्रणास करवाप्य मनो आरेप्या घंडा दो जाति परिवारे विवोस तेप्यो नेट्यम नावो जगति सर्वेज नालेप्या अन्चे मी पूझे मी दामी नुवस्या मी दुपको को को इलाव तो गई गाणा समादी मेड़ं जिरको संपति हो दाच्या करने कि आप यंद्रीजु प्रुपल्पी जेंग सब्सक्राइए, लिए जैन्सरी नत्पताबकल क्यां प्रहसेुए सब्सक्राइए, जुझे एओ नुद्सक्राइए, तक्यूंद्सक्राइए, जुद्सरी नत्तिर्षा। गिम्मेग सर्यात्दा वर्थाया लेमुकुरुणे रिसो सित्रेवा तेवारना तच्ण देवति बावनी विभाय पूझो भारनना नमनिया पोगरना स्रीरिक अधिर्वाराय जी पोगरना ओम्रिम्काथिक श्कनाश्याम। सरोबर के मत्यस्तित सफेज संग्मर्मर से निर्मिति है अद्दूती छटा विखेरता हुगा मत्यरु उगता सूर्य मानों अंदर भरवान महावीर स्वामी के चरणों को ही इस पर्स करने जा रहा है। अंदर भरवान महावीर स्वामी के चरणों मौजूद है। यहाँ पर दुनिया का सबसे पुराना मेला लगता है 2600 वर्स प्राचे। मेले की परंप्रा यहाँ पर चली आ रही है।